Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका अगला, ठीक है, 15 नंबर है आपका, क्वेश्चन नंबर आपका 15 रहने वाला है, ठीक है। क्या है आपका क्वेश्चन नंबर 15। अब से पहले हमने आपके लॉन्ग आंसर 1 से लेकर 14 तक आपके सभी डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 15 की, ठीक है, जो कि आपका Zoology का पोर्शन है, ठीक है। Zoology का पोर्शन है आपका Bsc 2nd semester के लिए। अब से पहले हमने 1 टू 14 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। क्वेश्चन नंबर आपका 15 है, ठीक है। कह रहा है हृदय स्पंदन से क्या समझते हैं, ठीक है, यानी कि हार्ट बीट, ठीक है, हार्ट बीट या हृदय स्पंदन से आप क्या समझते हैं ये बताना है। कह रहा है मायोजेनिक हार्ट हृदय की क्रियाविधि बताइए। पहले हार्ट बीट क्या होता है ये बताना है, फिर आपका जो मायोजेनिक हार्ट होता है, ठीक है, कौन सा मायोजेनिक हार्ट का फंक्शन और एक्सप्लेन करना है, ठीक है, उसकी क्रियाविधि जो है बताना है। अथवा और आपका किस तरह से पूछ सकता है कि मायोजेनिक हृदय से आप क्या समझते हैं, जो आपका मायोजेनिक हृदय है वो आपका क्या है ये बताना है। कह रहा है वर्टिब्रेट में, वर्टिब्रेट में हृदय स्पंदन की कार्य विधि समझाइए, यानी कि मायोजेनिक आपका जो हार्ट होता है वो क्या है समझाना है, और वर्टिब्रेट में आपका जो है हृदय स्पंदन किस तरह से होता है ये आपने बताना है। तो क्वेश्चन को कुछ इस तरह से जो है आपसे पूछ सकता है। तो हम बात करते हैं हार्ट की, ठीक है, हार्ट बीट आपका क्या होता है, हृदय स्पंदन, ठीक है, जो आपका हार्ट मतलब चलता है या लब डब की आवाज़ करता है, ठीक है, जैसे हम कहते हैं धक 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 नहीं करता, लब डब की आवाज़ करता है, तो वो हृदय आपकी क्या कहलाती है, हार्ट बीट या हृदय स्पंदन कहलाता है, ठीक है। कह रहा प्रत्येक जंतु के परिवहन तंत्र का एक भाग मॉडिफाई होकर हार्ट का रूप ले लेता है। प्रत्येक जंतु के, सभी जंतुओं में जो है परिवहन तंत्र पाया जाता है, ठीक है। परिवहन मतलब एक जगह से दूसरी जगह किसी पदार्थ को ले जाना है, किसी चीज को ले जाना, तो वह सिस्टम क्या कहलाता है आपका, परिवहन तंत्र कहलाता है। तो क्या होता है, वह मॉडिफाई होकर क्या हो जाता है, मॉडिफाई होकर हार्ट का रूप ले लेता है, वही थोड़ा मॉडिफाई हो जाता है, उसी में कुछ नई नई संरचनाएं बन जाती है, तो वही क्या कहलाता है आपका, हार्ट कहलाता है। हार्ट का मुख्य कार्य परिवहन के लिए उपयुक्त दबाव पैदा करना है। हार्ट का कार्य क्या होता है कि संचरण या परिवहन के लिए दबाव पैदा करना। अभी दबाव ज्यादा होगा तभी आपका परिवहन ज्यादा होगा, ठीक है, जब आपका प्रेशर ज्यादा होगा हार्ट का तभी जो है संचरण आपका या परिवहन जो है आपका ज्यादा होगा। कह रहा है जिसके लिए इसे निरंतर सिकुड़ना व फैलना पड़ता है। क्या करना पड़ता है भाई, निरंतर सिकुड़ना व फैलना पड़ता है, ठीक है, किसको, हार्ट को। और कह रहा है इसी क्रिया को हार्ट बीट अथवा स्पंदन कहते हैं। किसको, जो आपका हृदय सिकुड़ता और फैलता है, ठीक है, इसी क्रिया को हम क्या कहते हैं, इसी क्रिया को हम हार्ट बीट या हृदय स्पंदन कहते हैं, ठीक है, समझ आ गया।
यह क्रिया जंतुओं में हार्ट के विकसित होने से मृत्यु तक निरंतर चलती रहती है, नॉन स्टॉप चलती रहती है। किसमें? वे जंतु के हार्ट में कब से? जब से वह जन्म लेता है और जब तक वो मर जाता है, मरता नहीं है तब तक ये प्रक्रिया आपकी जो है नॉन स्टॉप जो है चलती रहती है। मनुष्य में एक मिनट में करीब 70 से 80 बार हृदय स्पंदन या हृदय धड़कता है। कितनी बार हृदय स्पंदन होता है मनुष्य में? 70 से आपका 80 बार जो है एक मिनट में आपका हृदय जो है स्पंदन करता है या धड़कता है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका हार्ट क्या होता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं हार्ट बीट, ठीक है, हार्ट बीट। दूसरा आपका मायोजेनिक हार्ट, क्या पूछा था कि आपका मायोजेनिक हार्ट क्या है? पहले पूछा था हार्ट बीट, फिर क्या पूछा था कि आपका मायोजेनिक हार्ट क्या है, इसको आपको बताना, एक्सप्लेन करना है। तो हम बात करते हैं मायोजेनिक हार्ट की। इस प्रकार के हृदय में हार्ट बीट को <clears throat> उत्पत्ति तथा प्रेषण दोनों ही विशेष प्रकार की मांसपेशियों द्वारा होता है। ये जो आपका मायोजेनिक हार्ट है, तो कह रहा है इस प्रकार के हृदय में हार्ट बीट की उत्पत्ति, किसकी? हार्ट बीट की उत्पत्ति प्रेषण यानी कि कंडक्शन दोनों द्वारा होती है। किसके द्वारा? हार्ट बीट की उत्पत्ति तथा प्रेषण दोनों की, दोनों ही विशेष प्रकार की मांसपेशियों द्वारा होती है, ठीक है। दोनों ही क्या होते हैं आपके, एक विशेष प्रकार की मांसपेशियां होती हैं इसके लिए, किसको? हार्ट बीट को, और क्या, और क्या होता है आपका प्रेषण, ठीक है। तो इसमें अलग से आपकी कुछ विशेष प्रकार की जो है मांसपेशियां पाई जाती हैं, वो इसको क्या करती हैं, कंडक्ट करती हैं। कह रहा है ऐसे हृदय सभी वर्टिब्रेट तथा मोलस्क में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? सभी वर्टिब्रेट यानी कि कशेरुकियों में, ठीक है। किसमें? कशेरुकियों में, ठीक है। और आपके मोलस्क जो भी आपके जल में रहते हैं, जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो सभी कशेरुकियों और आपके मोलस्क में पाए जाते हैं। कह रहा है इनमें कंटिन्यूअस रिदमिक कॉन्ट्रेक्शन जो है होते हैं। क्या होता है? कंटिन्यूअस रिदमिक मतलब एक समय के बाद, ठीक है, एक समय के बाद, रिदमिक मतलब समय से या ताल से जो है इनमें क्या होता है आपका कॉन्ट्रेक्शन होता है। हार्ट मसल्स का हर एक कॉन्ट्रेक्शन ब्लड का फ्लो एक पल्स या हार्ट रेट की फॉर्म से में रेगुलेट करता है। भाई इसका काम क्या होता है? कह रहा हार्ट मसल का हर एक कॉन्ट्रेक्शन मतलब जो आपकी हार्ट मसल्स होती हैं या हृदय मांसपेशियां होती हैं, उनका प्रत्येक संकुचन, ठीक है, फैलना या सिकुड़ना क्या करता है? ब्लड का फ्लो एक पल्स या हार्ट रेट की फॉर्म में रेगुलेट करता है। ब्लड का फ्लो किसमें करेगा? एक पल्स या हार्ट रेट की फॉर्म में क्या करेगा? फ्लो करता है, ठीक है।
पल्स जैसे हम डॉक्टर जा देखता है कि हमारी नब्ज चल रही है या ना चल ना चल रही है, तो क्या होता है जब आपका जो हार्ट है वो एकदम क्या होता है फैलता है, ठीक है, क्या होता है फैलता है, तो क्या होता है वो हमें कम सुनाई देता है। जब वो आपका हृदय हृदय क्या होता है सिकुड़ता है तो प्रेशर क्या होता है ज़्यादा लगता है ब्लड पर, और ब्लड तेजी से जो है आपका फ्लो करता है तो हमें यहाँ पर सुनाई देता है, ठीक है। जैसे वो धक करता है तब हमें क्या होता है पल्स में जो है हमें ब्लड का जो है फ्लो हमें सुनाई देता है, ठीक है। इसी से हम पता लगाते हैं कि आपका जो हार्ट बीट है वो किस रेट पे चल रही है, और डॉक्टर बता देते कि आपको फीवर है या नहीं है, ठीक है। हार्ट बीट जब आपकी तेज चलती है तो क्या होता है इसमें आपका बॉडी टेम्परेचर जो है सामान्य से कुछ बढ़ जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है सामान्य से कुछ बढ़ जाता है। कह रहा है मायोजेनिक हृदय में हृदय स्पंदन की क्रिया विधि, ठीक है। अब जो आपका मायोजेनिक हार्ट है इसमें आपकी हार्ट बीट की क्रिया विधि की हम बात करें या mechanism of heart beat of myogenic heart की बात करें, ठीक है। मायोजेनिक हृदय में हृदय स्पंदन की क्रिया विधि यानी कि हृदय स्पंदन यानी कि हृदय जो आपका सिकुड़ता है फैलता है वो किस तरह से इसमें क्रिया होती है उसकी हम बात करेंगे। तो कह रहा है हार्ट बीट का उत्पादन पेस मेकर द्वारा होता है। ये जो आपकी हार्ट हार्ट बीट है ये कहाँ से उत्पादित होती है आपके पेस मेकर से, ठीक है। आप आपके हार्ट में एक पोर्शन होता है जिसको हम कहते हैं पेस मेकर, वहीं से जो है इनका उत्पादन होता है, वहीं से ये उत्पन्न होती है, ठीक है। पेस मेकर अब क्या है, कह रहा है यह एक ऐसा केंद्र है जो एक निश्चित फासले के बाद, क्या एक निश्चित फासले या निश्चित अंतराल के बाद एक निश्चित मात्रा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोनेगेटिव करंट को पैदा करता है। किसको पैदा करता है? इलेक्ट्रोनेगेटिव करंट को पैदा करता है, ठीक है। एक निश्चित फासले के बाद, एक एक निश्चित समय अंतराल के बाद कह रहा है इस करंट को हृदय की विशेष मांसपेशियों द्वारा विभिन्न भागों तक भेजा जाता है। अब ये जो आपका करंट उत्पन्न होता है ये क्या करता है भाई, हृदय की विशेष मांसपेशियों द्वारा, आपके हार्ट में जो मांसपेशियां होती हैं उनके द्वारा क्या होता है विभिन्न भागों तक इसको जो है भेज दिया जाता है या पहुंचा दिया जाता है। हृदय के जिस भाग में भी यह वेग, यह वेव जो है पहुंचती है उसका संकुचन हो जाता है। क्या हो जाता है, उसका कंट्रेक्शन हो जाता है, वो संकुचित हो जाती है, ठीक है, सिकुड़ जाती है। कह रहा है अराइथमिक, ठीक है, क्या होता है अराइथमिका के दौरान हार्ट बीट टू फास्ट, क्या होता है हार्ट बीट आपकी बहुत तेज हो जाती है अराइथमिक। जब ये आपका रिदम में नहीं दौड़ता है तो आपकी हार्ट बीट क्या हो जाती है, तेज होते हो जाती है, ठीक है, अरिदमिका यानी कि इसका एक ताल, एक लयबद्ध तरीके से ना होना, ठीक है। तो उसमें क्या होगा आपका heart beat, heart beat too fast, too slow and irregular, irregular हो सकती है आपकी, बहुत तेज और बहुत कम, ठीक है, बहुत तेज और आपकी बहुत स्लो जो है, और क्या हो सकती है आपकी इरेगुलर, ठीक है, अनियमित प्रकार की जो है आपकी हो सकती है हार्ट बीट। कह रहा है पेस मेकर हार्ट को नॉर्मल रेट और रिदम।
पर बीट को करने के लिए हेल्प करता है। तो पेसमेकर का काम यहाँ पर क्या हो गया, पेसमेकर क्या करता है, नॉर्मल रेट करने के, करने का काम करता है और साथ ही रिदम पर बीट करने के लिए हेल्प करता है। पेसमेकर का, का काम होता है कि जो आपकी रेट है वो नॉर्मल रहे, ठीक है, बहुत ज़्यादा तेज ना हो या बहुत ज़्यादा कम ना हो या आपकी जो है अनियमित तरीके से ना हो, और कहता है कि इस क्या हो, रिदम पर ये जो है आपकी हार्ट बीट है वो एक रिदम पर चले, ठीक है, कुछ निश्चित समयांतराल के बाद चले, ठीक है। तो ये जो है पेसमेकर इसमें क्या करता है, आपकी हेल्प करता है, ठीक। अब हम जानते हैं कि पेसमेकर की स्थिति या उसकी लोकेशन कहाँ होती है। पेसमेकर की स्थिति या लोकेशन ऑफ पेसमेकर कह रहा है विभिन्न समूहों में इसकी स्थिति या लोकेशन भिन्न होती है। कैसी होती है? विभिन्न, यानी कि अलग-अलग समूहों में इसकी पोजीशन जो है या इसकी लोकेशन जो है आपको अलग-अलग देखने को मिल सकती है। जैसे एम्फीबिया में यह साइनस वीनस में होता है। एम्फीबिया जो होते हैं आपके एम्फीबियंस, उसमें यह कहाँ होता है आपका? साइनस वीनस में होता है। क्या होता है आपका? साइनस वीनस में होता है। कह रहा है चूंकि लेकिन आपका जो इवोल्यूशन के दौरान साइनस वीनस लुप्त होता चला गया। क्या हुआ? जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ या विकास हुआ वैसे वैसे ये आपका जो साइनस वीनस है ये क्या होता चला गया, ये आपका लुप्त होता चला गया, ठीक है, बंद होता जो है चला गया, खत्म होता चला गया, यानी कि ये नहीं रह गया। कह रहा है इसलिए स्तनधारियों में यह आपका साइनो एरिकुलर नोड पर स्थित होता है। कहाँ होता है आपका? साइनो, ठीक है, किस पर? साइनो एरिकुलर नोड पर स्थित होता है, ठीक है। यानी कि बचा हुआ साइनस वीनस, ये क्या हुआ? साइनस वीनस का कुछ थोड़ा हुआ, थोड़ा सा बचा हुआ भाग रह गया है, ठीक है, इसी पर ये आपका स्थित होता है। पेसमेकर कह रहा है यहीं से ये हार्ट बीट ओरिजिनेट करता है, यानी कि हार्ट बीट का जो उत्पन्न है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, कहाँ से शुरू होती है आपकी, यहीं से उत्पन्न, उत्पन्न होती है, ठीक है। साइनो, साइनो एरिकुलर नोड जो कि आपका एक बचा हुआ भाग है किसका, साइनोवीनस का, ठीक है। तो ये इसकी लोकेशन हो गई किसकी, पेस मेकर की, ठीक है, पेस मेकर की आपकी लोकेशन हो गई। कह रहा है स्पंदन का उत्पन्न तथा संचरण होना, ठीक है, स्पंदन का स्पंदन का उत्पन्न या संचरण होना, ठीक है, origin and conduction of heart beat. Origin, origin क्या होता है, उत्पन्न, एंड कंडक्शन मीन संचरण, तो संचरण हृदय स्पंदन का उत्पन्न तथा संचरण होना, ये किस तरह से होता है, किस तरह से जो है आपकी स्पंदन है वो उत्पन्न होती है और किस तरह से उनका संचरण होता है, आगे बढ़ती है वो, ठीक है। मैमल्स के हृदय में, किसके, मैमल्स यानी कि आपके स्तनधारी, क्या स्तनधारी, ये सभी आपके क्या होते हैं, मैमल्स के हृदय में साइनस वीनोसस, क्या होता है आपका, साइनस वीनोसस।
नहीं होता है, ठीक है। किसमें? आपके जो मैमल्स हैं या स्तनधारी है, इसमें आपका साइनस विनोसस जो है आपका नहीं होता है, ठीक है। इनमें ये सिरा आपका नहीं पाया जाता है तथा पेसमेकर साइनो एरिकुलर नोड पर स्थित होता है। पेसमेकर आपका कहाँ पर होगा? साइनो एरिकुलर नोड पर स्थित होगा। ये जो आपका साइनस विनोसस है ये क्या हो गया आपका? लुप्त हो गया। क्या हो गया? लुप्त हो गया। कब? इवोल्यूशन के दौरान जैसे जैसे विकास होता चला गया वैसे वैसे ही धीरे धीरे नष्ट हो गया और इसी का एक बचा हुआ भाग क्या रह गया? साइनस साइनो एरिकुलर नोड रह गया, जिस पर आपका जो है पेसमेकर उपस्थित रहता है, स्थित रहता है, जो सीधे तरफ के ऑरिकल में प्रेजेंट होता है। कहाँ होता है आपका? राइट हैंड ऑरिकल में, ठीक है। राइट ऑरिकल में ये आपका पाया जाता है। और कह रहा है हार्ट बीट इलेक्ट्रिक करंट के रूप में पेसमेकर द्वारा उत्पादित की जाती है। जो आपकी हार्ट बीट है, हृदय स्पंदन है, वो कौन उत्पन्न करता है? पेसमेकर उत्पन्न करता है। किस रूप में? इलेक्ट्रिक करंट के रूप में जो है पेसमेकर इसको प्रोड्यूस करता है, उत्पन्न करता है। और जहां जहां यह स्पंदन या बीट पहुंचता है वहां की मांसपेशियां उत्तेजित यानी कि एक्साइट होकर क्या करती हैं? कॉन्ट्रेक्शन या सिकुड़ती हैं, ठीक है। क्या होती है? जहां जहां ये आपका करंट या हृदय स्पंदन पहुंचता है वहां की मांसपेशियां क्या हो जाती हैं? उत्तेजित होकर कॉन्ट्रेक्ट कॉन्ट्रेक्शन करती हैं, ठीक है। क्या करती हैं? सिकुड़ जाती हैं। अर्थात हृदय का वह भाग क्या हो जाता है? सिकुड़ जाता है। क्या हो जाएगा? सिकुड़ जाएगा। जहां जहां आपका क्या पहुंच जाएगा? इलेक्ट्रिक करंट। क्या पहुंच जाएगा? इलेक्ट्रिक करंट के रूप में जो है पेसमेकर द्वारा उत्पादित की जाती है आपकी हार्ट बीट, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मायो, ये है आपकी हार्ट की संरचना। तो इसमें हमने देखना है कि आपका राइट वेंट्रिकुलर और आपका सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपका दे रखा है साइनो ऑरिकुलर नोड। क्या है आपका? साइनो ऑरिकुलर नोड, जो कि आपका कहाँ से मिला है? ये आपका क्या है? साइनो और क्या आपका था? विनोसस, साइनोविनोसस, ठीक है, जो कि ये पहले पाया जाता था, लेकिन जैसे जैसे इवोल्यूशन या उद्विकास या विकास होता गया वैसे वैसे ये क्या हो गया? नष्ट हो गया और इसी का कुछ भाग बचा हुआ रह गया है जो कि आपका ये है, ठीक है, ये आपका भाग है, ठीक है। ये आपका कहाँ होता है? राइट ऑरिकल में। कहाँ होता है आपका? सीधे आलिंद में होता है। कहाँ होता है? सीधे आलिंद में, ठीक है। ये होता है आपका आलिंद, ठीक है। तो ये कहाँ होगा आपका? कुछ इधर राइट हैंड साइड के वाले आलिंद में होगा, ठीक है, राइट एंड लेफ्ट। तो ये जो है आपका पेस मेकर ये कहाँ होगा आपका? राइट आलिंद में होगा, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें तो ये जो आपका आलिंद है, ये कौन सा आलिंद है आपका? ये आपका लेफ्ट ऑरिकल या, या बायां आलिंद। क्या हो जाएगा आपका? बायां आलिंद, ठीक। तो आपका जो पेस मेकर है वो कहाँ होगा आपका? दाएं आलिंद में, ठीक है, यानी और किसमें उपस्थित होगा आपका? साइनो ऑरिकुलर नोड पर प्रेजेंट रहता है, ठीक। इसके नीचे अगर हम बढ़ते हैं यहाँ से कुछ इस तरह से, ये जो आपकी संरचना है ब्लैक वाली, तो ये जो आपकी संरचना है ब्लैक वाली, ये क्या होता है आपका ऑरिकुलो, क्या होता है ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड, क्या होता है ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड जो है ये आपका होता है, ठीक है। ये जो आपकी ब्लैक संरचना दिखाई दे रही है ये वाली, इसकी अगर हम बात करें जहां से ये आपका ज्वाइंट दिखाई दे रहा है ब्लैक संरचनाओं का, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं बंडल ऑफ हिज. क्या होता है ये, इसका बंडल होता है, ठीक है। नीचे आ जाओ, ये जो आपका खाली स्थान पड़ा है, ठीक है, इसको हम कहते हैं ऑरिकुलर, ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर सिस्टम। क्या होता है ये, ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर सिस्टम आपका ये कहलाता है। और इसके बाद ये जो आपकी संरचना इस तरह की दिखाई दे रही है, ठीक है, इस तरह की जो आपकी संरचनाएं दिखाई दे रही है यहाँ से कुछ इस तरह की, इस तरह की ये संरचनाएं आपकी क्या कहलाएंगी, ये ब्लैक ब्लैक डार्क वाली ये कहलाएंगी आपकी left branch of bundle of His. क्या कहलाएंगे, left branch bundle of, left branch of bundle of His कहलाएंगे, ठीक है। यानी कि ये क्या है आपका हिज है, ठीक है। डार्क जो थीम है वो क्या है आपकी हिज की है, तो उसी का एक यहाँ पर क्या बन गया, यहाँ इनका गुच्छा बन जाता है, ठीक है, बंडल टाइप जो है बन जाता है। और ये क्या होता है आपका लेफ्ट वेंट्रिकल, क्या होता है लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट मतलब बायां, क्या आपका बायां, ठीक है, ये क्या हो जाता है आपका बायां। और वेंट्रिकल को कहते हैं निलय, क्या कहते हैं निलय, दायां और बायां निलय। तो क्या हो जाएगा ये इतना भाग आपका क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा आपका दायां निलय, ठीक है। इसी तरह से आपका ये जो भाग है ये वाला, ये क्या हो जाएगा आपका बायां निलय, क्या हो जाएगा, ओ दायां निलय, क्या हो जाएगा आपका, इधर हो जाएगा आपका दायां निलय, ठीक। तो ये हो गया आपका दायां और बायां निलय। बाकी इसमें जो इस तरह की संरचनाएं दिखाई दे रही है, ठीक है, ब्रांचेज लाइक, ये आपकी क्या कहलाएंगी, ये आपकी कहलाती हैं परकिंजे सिस्टम। क्या कहलाती हैं, पुरकिंजे तंत्र या परकिंजे सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या है, हार्ट स्ट्रक्चर है, जहां पर आपका पेस मेकर बना हुआ है, वो है कहाँ आपका राइट ऑलिक और राइट ऑरिकल में प्रेजेंट है, ठीक है। तो एक आपका राइट ऑरिकल है, दूसरा आपका लेफ्ट ऑरिकल है। इसके नीचे बढ़ोगे डार्क जो आपको ब्लैक संरचना दिखाई दे रही है, क्या होता है आपका ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड, ठीक है। और ये जो आपका यहाँ संरचना दिखाई दे रही है ये वाली ब्लैक वाली, ये जो आपकी ब्लैक संरचना है ये यहाँ से कुछ इस तरह की, इनको कहते हैं बंडल ऑफ हिज. अब यही बंडल ऑफ हिज आके नीचे क्या कर लेते हैं, कुछ ब्रांचें बना लेते हैं, क्या कर लेते हैं, ब्रांचें बना लेते हैं, ठीक है। तो इन्हीं को कहते हैं left branch of bundle of His, ठीक है, क्या left branch of bundle of His, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका क्या है, ये आपका हार्ट का स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब।
नेक्स्ट, अब कह रहा है सबसे पहले राइट ऑरिकल इलेक्ट्रिक वेव के संपर्क में आता है। क्या आता है भाई? राइट ही ऑरिकल में आपका क्या है, पेस मेकर है, तो वही तो आएगा सबसे पहले। सबसे पहले क्या होता है, जो आपका राइट ऑरिकल है वही आपका इलेक्ट्रिक वेव के संपर्क में आता है, क्योंकि वहीं पर आपका पेस मेकर प्रेजेंट है, जो कि आपका इलेक्ट्रिक वेव के रूप में जो है प्रोड्यूस करता है, ठीक है, हार्ट बीट को। इलेक्ट्रिक वेव के रूप में किसको प्रोड्यूस करता है, हार्ट बीट को, ठीक है। और इसके बाद अब क्या होगा, अब ये वेव्स कहाँ जाएंगी, लेफ्ट ऑरिकल, तथा वह भी कॉन्ट्रैक्ट करता है। अब इसके बाद धीरे धीरे कहाँ पहुंचेंगे, लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुंचेंगे, फिर लेफ्ट, लेफ्ट ऑरिकल में, ठीक है। पहले आपके राइट ऑरिकल में थी, ठीक है, उसके बाद धीरे धीरे कहाँ पहुंच गई, आपकी लेफ्ट ऑरिकल में, तथा वह भी कॉन्ट्रैक्ट करता है। और वह भी क्या हो जाता है, दूसरा वाला भी आपका जो आपका लेफ्ट ऑरिकल होता है वह भी आपका सिकुड़ जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। इसी बीच वेव कोरोनरी साइनस में स्थित ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड में पहुंचती हैं। अब क्या होगा, जो आपकी वेव्स हैं वो कहाँ पहुंच जाएंगी, ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड में पहुंच जाएंगे, ठीक है। नीचे की तरफ अब ये आने लगेंगे। कह रहा है इसे नोड ऑफ टवारा कहते हैं। नोड ऑफ क्या कहते हैं इसी को, नोड ऑफ टवारा के नाम से जानते हैं। और ये विशेष मांसपेशियों ऊतक की बने होते हैं। किसकी, विशेष प्रकार के इसमें मांसपेशी ऊतक जो है पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद नोड द्वारा ये electro negative waves coronary sinus से बंडल ऑफ हिज के द्वारा वेंट्रिकल में पहुंचती हैं। किसके द्वारा, बंडल ऑफ हिज जो हमने देखा था अभी, क्या था, बंडल ऑफ हिज की सहायता से कहाँ पहुंच जाती है, वेंट्रिकल में पहुंच जाती है, ठीक है। कहाँ पहुंच जाती है, आपके वेंट्रिकल में जो है पहुंच जाती है, ठीक है, नीचे वाले भाग में पहुंच जाती है। कह रहा है वेंट्रिकल में बंडल ऑफ हिज दो भागों में बटकर पुरकिंजे फाइबर बनाते हैं, ठीक है, पुरकिंजे सिस्टम या पुरकिंजे फाइबर बनाते हैं दो भागों में बटकर, ठीक है। कितने भागों में, दो भागों में बटकर कह रहा है। और इम्पल्स या वेव्स को दोनों वेंट्रिकल में फैलाते हैं। अब ये दो, दो भाग बनेंगे, राइट वेंट्रिकल होता है एक आपका लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। तो क्या होता है, जो आपका पुरकिंजे फाइबर होता है, ठीक है, वो इम्पल्स या वेव को दोनों वेंट्रिकल में पहुंचाता है, ठीक है, राइट और लेफ्ट। अब क्या होता है, तथा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अभी जो आपके वेंट्रिकल हैं राइट, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये भी आपके कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सिकुड़ जाते हैं। इसी बीच एक नई जो है वेव ओरिजिनेट होती है या एक नई वेव जो है आपकी उत्पन्न होती है और यह क्रिया करती है तथा हार्ट एक निश्चित गति से कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। अब क्या होगा, अब आपका जो आपका वेंट्रिकल होगा वो भी एक, वो भी आपका क्या हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है या सिकुड़ जाता है, ठीक है। कह रहा है इसी बीच एक नई वेव ओरिजिनेट होती है। अब क्या होगा, जब सिकुड़ जाएगा फिर दोबारा से आपका फैलेगा, तो यहाँ पर क्या होगा, एक नई वेव, ठीक है, क्या होगी, उत्पन्न होगी। और कह रहा है यही क्रिया करती है। अब क्या होगी, जो नई वेव उत्पन्न होगी वही क्या करेगी, आपकी आगे क्रिया करेगी, ठीक है। तथा हार्ट बीट, हार्ट बीट यानी कि हृदय स्पंदन एक निश्चित गति से कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। निश्चित गति से क्या करने लगता है आपका, सिकुड़ने और फैलने लगता है, ठीक है। कह रहा है किसी कारणवश यदि पेस मेकर अपना कार्य करना बंद कर देता है, किसी कारणवश जो आपका पेस मेकर है इलेक्ट्रोमैग्ने इलेक्ट्रोनेगेटिव वेव्स के रूप में जो है आपका हार्ट बीट को उत्पन्न करता है, अगर वो कार्य करना बंद कर दे तो क्या होगा, तो node of Tawara origin of heart beat करने लगता है। तो जो आपका टवारा नोड्स था वो क्या करता है, हार्ट बीट को उत्पन्न करने लगता है। कौन, नोड्स ऑफ टवारा, ठीक है। लेकिन इस स्थिति में हार्ट के सभी पार्ट, हृदय के आपके जितने भी भाग हैं वो एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होने लगते हैं, सभी एक साथ जो है सिकुड़ने लगते हैं, ठीक है। अभी एक एक करके सिकुड़ रहा था, पहले क्या, पहले हमने किसकी बात की थी, राइट ऑरिकल की, ठीक है। उसके बाद क्या था आपका ऑरिकुलो वेंट्रल नोड, ठीक है। उसके बाद कहाँ पहुंच गए, आपके वेंट्रल में पहुंच गए। तो इस तरह से पहले धीरे धीरे था, लेकिन अब क्या होगा, जब आपका पेसमेकर काम करना बंद कर देगा तो क्या होगा, इस स्थिति में हार्ट के सभी पार्ट या सभी भाग एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होने लगते हैं, पूरा हार्ट जो है एक साथ जो है सिकुड़ने लगेगा, अर्थात अर्थात उसका सिमेट्रिक कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो पाता है। सिमेट्रिक जो रेगुलेशन होना चाहिए वो नहीं हो पाता है, जो घातक है। कैसा है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा डेंजर है। कह रहा अगर पेसमेकर फिर से अपना काम करना शुरू कर दें, मान लो कुछ समय बाद वो क्या करते हैं, दोबारा से अपना काम करना शुरू कर देते हैं, तो क्या होगा, नोड ऑफ टवारा पहले ही की तरह कार्य करने लगता है और मनुष्य बच जाता है। दोबारा से जो आपका नोड ऑफ टवारा था वो पहले की तरह कार्य करने लगेगा, यानी कि अब इसका हस्तक्षेप नहीं रहेगा किसमें, वो वेव्स पैदा करने में, ठीक है। ओरिजिन ऑफ हार्ट बीट को पैदा करने में अब इसका जो है हस्तक्षेप नहीं रहेगा और ये पहले की तरह कार्य करने लगेगा, ठीक है। अब दोबारा से जो है इलेक्ट्रोनेगेटिव वेव आपका कौन प्रोड्यूस करेगा, पेस मेकर, क्योंकि दोबारा से वो अब कार्य करने लगा है, ठीक है। और क्या होगा, ऐसे मनुष्य आपका जो है बच जाएगा। हार्ट बीट एक ऐसी क्रिया है जो एम्ब्रियोनिक स्टेज से शुरू होकर मनुष्य की मृत्यु तक निरंतर चलती रहती है। भाई हृदय स्पंदन शुरू से, ठीक है, कब से, एम्ब्रियोनिक, जब बच्चा आपका भ्रूण में होता है तब से ये मृत्यु तक जो है निरंतर नॉन स्टॉप चलती रहने वाली एक क्रिया है हार्ट बीट। कभी कभी किसी कारण से अगर हार्ट बीट रुक जाए, क्या हो जाए, हार्ट बीट अगर आपकी रुक जाती है कभी कभी, तो कृत्रिम तरीकों द्वारा फिर से स्टिमुलेट किया जा सकता है, इसको दोबारा से जो है चलाया जा सकता है, ठीक है। किससे, कृत्रिम तरीकों द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, कृत्रिम तरीकों द्वारा। कह रहा है ऐसी स्थिति को एस्केप कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्केप या अपवाद के नाम से जो है इसको जानते हैं। ये कंडीशन जो है बहुत ही ज़्यादा रेयर है, तो इसके बनने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम रहते हैं, ठीक है। अब देखो आगे की कहानी कह रहा है हृदय स्पंदन साधारण का चित्रीय निरूपण। हृदय स्पंदन संधारण क्या है? अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि जो आपका हार्ट है इसमें क्या हो रहा है, आपका कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है, ठीक है। यहाँ से आपकी हार्ट बीट जनरेट हो रही है। अभी ये आगे बढ़ेंगी, ठीक है। हृदय स्पंदन संधारण क्या हो गया, अब इसमें क्या होगा आपका हार्ट बीट, हार्ट बीट संधारण होगा। क्या होगा? संधारण, ठीक है। ये क्या है आपका, ये आपका जो है हार्ट है, उसके नीचे आपके कुछ इस तरह से ये जो है आपकी दूसरी जो है पेशियां निकली हुई हैं। अब इसमें क्या है आपका एक राइट वेंट्रिकल है, दूसरा कौन सा आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है। राइट, राइट और लेफ्ट, ये आपका हार्ट के नीचे वाली कहानी है। ऊपर अगर हम बात करें, ये जो आपकी ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, विंस दिखाई दे रही है, ये क्या आपका राइट ऑरिकल ऑरियम है, एट्रियम है, ठीक है। क्या है आपका, ये राइट एट्रियम है आपका। इसी तरह से एक क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह का ये संरचना आपकी क्या हो जाएगी, लेफ्ट एट्रियम, क्या राइट और लेफ्ट एट्रियम। और ये जो आपके होते हैं बड़े बड़े जो आपके ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ये क्या होते हैं आपके ऑर्टा होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं आपके ऑर्टा के नाम से जो है इनको जाना जाता है, ठीक है, ठीक है। ऑर्टा इनको कहते हैं महा, क्या कहते हैं, महाधमनी के नाम से भी इनको जानते हैं। बाकी आपका आलिंद और निलय रह गया, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, नीचे देखो ये कहाँ से जनरेट होगा, ये जो आपका संरचना यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है, ये कुछ इस तरह से जो है आपको देखने को मिल जाएगा। अब ये जो आपकी संरचना है, ठीक है, इसको हम कहते हैं मेडुला, क्या कहते हैं, मेडुला ओब्लोंग ओब्लैंगोटा, क्या कहते हैं, मेडुला ओब्लैंगोटा, ठीक। और दूसरा जो आपका इसके अंदर है, ठीक है, दूसरी वाली संरचना के अंदर है, इसको कहते हैं हम कार्डियो कार्डियो इलेक्ट्रो कार्डियो इलेक्ट्रेटर और करंट सेंटर, ठीक है, कार्डियो एसिलरेटर सेंटर, ठीक है। यहाँ से ही आपका जो है एसिलरेटर सेंटर है, यहाँ से ही आपका एसिलरेट होता है, ठीक है, हार्ट। इधर आपकी ये दूसरी संरचना क्या कहलाती है आपकी, क्या कहलाती है, कार्डियो इनहिबिटर सेंटर। क्या होता है, कार्डियो इनहिबिटर। ये हार्ट की स्पीड को क्या करता है, इनहिबिट करता है, ठीक है। <clears throat> ये जो आपका सेकंड लाइन है, ठीक है, सेकंड लेयर है, इसको कहते हैं वैगस नर्व। क्या कहते हैं, वैगस नर्व के नाम से जानते हैं। और बाहर वाली लेयर को हम क्या कहते हैं, बाहर वाली लेयर आपकी होती है डिप्रेसर नर्व, ठीक है। तो अंदर वाली वैगस नर्व, बाहर वाली क्या होती है आपकी डिप्रेसर नर्व होती है, ठीक है। और इधर आपका क्या होता है, राइट हैंड साइड की बात करें तो ये भी क्या है आपकी बाहर वाली, क्या बाहर वाली क्या हो जाएगी यहाँ पर, वैगस नर्व हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> अब देखो, क्योंकि यहाँ पर आपको इस तरह की तीन संरचनाएं दिखाई दे रही है, ठीक है, क्या है, तीन संरचनाएं। तो यहाँ पर जो बाहर वाली है ये क्या है आपकी कार्डियो इनहिबिटर, जो कि यहाँ पर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर केवल आपकी दो ही संरचनाएं, एक बाहर एक बाहर एक अंदर। यहाँ पर आपकी तीन संरचनाएं, तो सबसे बाहर वाला नहीं, ये बाहर वाला नहीं, ये वाला सेंटर है, ठीक है, कार्डियो इनहिबिटर। उसके बाद ये जो आपकी दूसरी संरचना है ये क्या है आपकी वैगस, तो ये भी क्या है आपकी वैगस नर्व है, ठीक है। उसके अंदर आपका सबसे बाहर वाली संरचना क्या हो जाएगी आपकी डिप्रेसर नर्व हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से इस तरह से इसको बना लेना है, अगर आप बना सको तो एग्जाम में बनाना, वरना इसकी कोई आवश्यकता नहीं, जो पहले आपने पढ़ा था हार्ट वाला, ठीक है, उसको आपने जरूर बनाना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका हृदय स्पंदन संधारण का ये आपका चित्र है। अब हम बात करते हैं थोड़ा कि कह रहा origin of origin of heart beat एक प्रकार से स्व उत्पादित यानी कि ऑटोमेटिक क्रिया है, यानी कि जो आपका हार्ट बीट है उसका उत्पादन, कहने का मतलब है कि एक तरह से ये क्या है आपकी स्व उत्पादित यानी कि ऑटोमेटिक चलने वाली क्रिया है या अपने आप से होने वाली क्रिया है, ठीक है। हार्ट बीट कह रहा है हार्ट की इस ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक क्रिया को क्या कहते हैं, ऑटोमेटिसिटी ऑफ हार्ट कहते हैं। क्या कहते हैं, इस ऑटोमेटिक क्रिया को हार्ट की क्या कहते हैं, ऑटोमेटिसिटी ऑफ हार्ट कहते हैं, ऑटोमेटिसिटी ऑफ हार्ट यानी कि हृदय की स्व उत्पादकता कहते हैं। क्या कहते हैं, हृदय की स्व उत्पादकता जो है कहते हैं। बस इसमें बस आप यहीं तक लिखाना, बाकी ये जो आपका हृदय स्पंदन का नियंत्रण है ये आपको जो है बहुत ज़्यादा, ये आपको इतना नहीं लिखना है, केवल आप यहीं तक लिख दोगे, ठीक है, तो आपको जो है अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक। तो ये तो था आपका आज का हृदय स्पंदन से आप क्या समझते हैं, और पढ़ा था कि मायोजेनिक हृदय क्या होता है, ठीक है, मायोजेनिक और हृदय स्पंदन से हम क्या समझते हैं, क्रियाविधि को हमने जाना था, ठीक है। उम्मीद करते हैं अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video, और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर भी कर दिया करो।